Hello guys, the lot of things are happening, war, taxes, regulations, लेकिन क्रिप्टो जिस प्रकार फियाट करेंसीज के फ्लॉज को दूर कर रहा है, मुझे लगता नहीं कि ये सारी चीज़ें क्रिप्टोज पे कोई असर कर पाएगी। रेगुलेशन की वजह से सबसे ज़्यादा जो दिक्कतें आ रही है वो वैसे डिपॉजिट करने में आ रही है। किसी भी क्रिप्टो एप्लीकेशन में, फिर चाहे वो सेंट्रलाइज हो जैसे कि binance, wazirx, कॉइनस्विच कुबेर या फिर कॉइनबेस, उनमें पैसे डिपॉजिट नहीं कर पा रहे, फिर चाहे वो हम यूपीआई से ट्रांजैक्शन करें या इंटरनेट बैंकिंग से करें, हो भी पा रहे तो बहुत कम हो पा रहे हैं, लेकिन हम ज़्यादा देर इससे दूर नहीं रह सकते। लोग ये जो सेंट्रलाइज एप्लीकेशन है जैसे binance, wazirx, कॉइनस्विच कुबेर या कॉइनबेस या जो भी आप यूज़ कर रहे हो, उससे ट्रांसफ़र हो रहे हैं डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन में, जैसे कि metamask, trustwallet, phantom, इसमें, यानी web 3.0 की तरफ, न्यू इंटरनेट की तरफ। और हम भी इससे पीछे नहीं रहना चाहते, इसीलिए मैं आज का ये वीडियो बना रहा हूँ। प्राइमरी हमारा जो प्रॉब्लम है कि पैसे डिपॉजिट नहीं हो पा रहे, हम उसे दूर करेंगे बाय p2p method, यानी peer to peer transaction. आज हम डायरेक्टली web 3.0 में एंटर करने वाले हैं, यानी आज हम जो पैसे ऐड करने वाले हैं बाय p2p method, हम उसे ट्रांसफर करेंगे एक डिसेंट्रलाइज वॉलेट में, यानी metamask में। सो, हमेशा की तरह बहुत बेसिक से स्टार्ट करते हैं। What is p2p trading? So अगर मेरे पास कुछ फियाट करेंसी है, चाहे वो डॉलर हो या रुपीज़ हो, मैं अगर वो किसी को देता हूँ और इसके एक्सचेंज में वो मुझे क्रिप्टोज देता है, फिर चाहे वो इथेरियम देता है, bitcoin देता है या यूएसडीटी देता है, तो उसे हम कहेंगे p2p trading, यानी एक पेयर से दूसरे पेयर में हुई ये ट्रांजैक्शन होती है। एक्चुअली जिस टेक्निक पे ब्लॉकचेन वर्क करती है ये वही टेक्निक है और एक्चुअली में इसी टेक्निक पे क्रिप्टोज बेस्ड है। ये जो सभी ट्रांजैक्शन होते हैं ये डायरेक्टली बायर्स और सेलर्स के बीच रहते हैं। फॉर सिक्योरिटी रीजन सेलर्स के जो क्रिप्टोज है वो एक्सचेंजेस होल्ड करती है। Okay, let's start it. मैं यहाँ binance यूज कर रहा हूँ, आपके पास दूसरा भी एप्लीकेशन होगा तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है। कॉन्सेप्ट सभी जगह सेम ही वर्क करते हैं। अब जो भी एप्लीकेशन आपके पास है ऑब्वियसली सेंट्रलाइज एप्लीकेशन ही है, तो आपको टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन यानी केवाईसी और मोबाइल नंबर आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। हम यहाँ जो भी इनिशियली फंड ऐड करने वाले हम उसे डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन में भेजने वाले हैं, तो डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन में कोई वेरिफिकेशन नहीं होता, ये टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन या केवाईसी जैसा कोई वेरिफिकेशन नहीं होता, या हमारी आइडेंटिटी प्योरली प्राइवेटाइज्ड होती है। Watch the full video as we are entering in a new internet और वेब। तो ओपन करता हूँ मैं यहाँ binance एप्लीकेशन में, जो कि सभी ज़्यादातर यूज़ करते हैं, इसलिए मैं भी binance ही यूज़ कर रहा हूँ। तो आप जब भी एप्लीकेशन को ओपन करोगे आपको होम स्क्रीन पे ही p2p trading का ऑप्शन मिल जाएगा। कुछ कुछ एप्लीकेशन ही p2p को सपोर्ट करते हैं, मेजोरिटी लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है। p2p ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा।
आपको क्रिप्टोज को deposit करना है यानी बाय करना है, तो बाय ऑप्शन को सुनिश्चित कर लो। अब आपकी जो फियाट करेंसी है, जो भी रुपीज, यूएस डॉलर और एनी, उसके बदले में आपको कौन से crypto चाहिए उसे डिसाइड कर लो, जिसे आप यहाँ से चूज कर सकते हो। bitcoin, इथेरम, binance और डोजकॉइन जो भी हो। मैं यूएसडीटी को सिलेक्ट करता हूँ, जिससे बाद में मैं ये सारे क्रिप्टोज भी बाय कर सकता हूँ। अब मेरी फियाट करेंसी रुपीज़ है तो रुपीज़ में यहाँ सिलेक्ट करता हूँ। आपको कितना अमाउंट रिसीव करना है वो यही डालना है। आप जितना deposit करना चाहते हो उतना ऐड कर सकते हो, या कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। मैं यहाँ फिलहाल टेन थाउजेंड टेन के सिलेक्ट करता हूँ तो मुझे टेन के के सेलर्स यहाँ सॉर्ट आउट करके मिल जाएंगे। यहाँ पर आप पेमेंट मेथड को सिलेक्ट कर सकते हो, यानी जो भी साइट है वो आप आपके हिसाब से सॉर्ट आउट कर सकते हो। ये जो नीचे जो सेलर्स की लिस्ट है जिससे हम क्रिप्टोज परचेस करने वाले हैं, कंसिडरिंग वोलेटिलिटी ये प्राइसेस आपको थोड़े डिफरेंट मिलेंगे। सबसे पहला है उसका रेट कम है तो मैं उसी से ही खरीद लेता हूँ। अब उसकी क्रिप्टोज binance ने होल्ड कर ली है, सो ये ट्रांजैक्शन में फ्रॉड नहीं कर पाएगा। सिंपली उसने यहाँ बैंक डिटेल्स दिए हैं, उस पर मुझे टेन के भेजने हैं without mentioning any crypto thing. या मेंशन नहीं करोगे तो किसी को पता नहीं चलेगा कि एक्चुअल में किस रीज़न के लिए पैसे भेजे जा रहे हैं, बैंक्स को भी नहीं। सो, मैं सिंपली यूपीआई से यहाँ दस हज़ार रुपये भेज देता हूँ और यही ट्रांसफ़र पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ मुझे पेमेंट करने के लिए पंद्रह मिनट मिलते हैं और उसके बाद ट्रांसफ़र पे क्लिक करने के बाद crypto को रिलीज करने में उसको पंद्रह मिनट मिलते हैं। आप उससे चैट भी कर सकते हो, अगर वो पेमेंट इन्फॉर्मेशन का स्क्रीनशॉट मांगता है तो आपको उसे यहाँ पर भेजना है। रिमेंबर, उतना ही अमाउंट डालना है जितना आपने यहाँ मेंशन किया है। सेलर्स के क्रिप्टोज को यहाँ एक्सचेंज ने यानी binance ने होल्ड किया होता है तो ऑब्वियसली वो क्रिप्टोज रिलीज कर देता है। कुछ प्रॉब्लम होगा तो आप यहाँ हेल्पलाइन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। सो यहाँ पर कुछ ही मिनट में उसने क्रिप्टोज रिलीज कर दिए हैं जो कि मेरे binance फंडिंग वॉलेट में आ गए हैं। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। अब इसे स्पॉट वॉलेट में ट्रांसफर कर सकते हैं और इससे ट्रेडिंग कर सकते हो, विड्रॉल कर सकते हो, बाइंग कर सकते हो या सेलिंग कर सकते हो। बट हमारा आज का मेन कॉन्सेप्ट है web 3.0। So let's move towards it. MetaMask. MetaMask एक डिजिटल वॉलेट होता है जहां हमारी आइडेंटिटी प्योरली प्राइवेटाइज्ड होती है। यहाँ पर आपको इनिशियली ही एक बात याद रखनी है कि metamask को डाउनलोड करते वक्त ऑफिशियल साइट से ही करना है। You can check metamask dot I O here, क्योंकि एक डुप्लीकेट metamask की वजह से मेरे 10 लाख रुपए की वर्थ क्रिप्टोज एंड एनएफटीज चोरी हो गई थी।
जिसका डिटेल वीडियो भी मैंने यूट्यूब पे शेयर किया है। Beware and watch that video too. मैं ऑफिशियल लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, लेकिन फिर भी आपको ऑफिशियल वेब एड्रेस को चेक ही कर लेना है। Just download as extension in a Chrome और for any web server. Download करने के बाद ये कुछ सिंपल टर्म्स है, पता नहीं यहाँ क्यों दिए गए हैं, वैसे भी ये web 3.0 है तो not needed but still mandatory है, तो एक्सेप्ट इट। आफ्टरवर्ड्स एक प्राइमरी पासवर्ड आपको यहाँ डालना है, जिसे आप अपने डिवाइस में ओपन करने के लिए हर बार इस्तेमाल करोगे। Most important phrase recovery phrases, या आपको कुछ वर्ड्स मिलेंगे जो कि आपका लाइफ टाइम के लिए पासवर्ड होगा। बेसिकली इसे किसी के साथ शेयर मत करो, इट्स एवरीथिंग। इसको भूल गए you can't recover your account. और अगर ये चोरी होता है तो कोई भी इसे एक्सेस करता है। हो सके तो इसे ऑफलाइन सेव करके रखो और आपके क्रिप्टोज को भी हो सके तो ऑफलाइन ही सेव करके रखो। अब इसको यहाँ पेस्ट कर देते हैं एंड डन, आपका metamask wallet ओपन हो जाएगा। सो, यहाँ पर तो कुछ दिख नहीं रहा है, सिर्फ ब्लॉकचेन का नाम है इथेरियम ब्लॉकचेन। गाइज ये web 3.0 है, ये आप हो तो इसे आप जैसे चाहो वैसे डिजाइन कर सकते हो। यह आपका कॉन्टैक्ट एड्रेस है जो आपको रिप्रेजेंट करता है। यह आपकी आइडेंटिटी प्योरली प्राइवेटाइज्ड है जो कि हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। यह आपकी जो पर्सनल आइडेंटिटी है वो कोई नहीं है, तो कौन ट्रांजैक्शन कर रहा है, कौन बाय कर रहा है या कौन सेल कर रहा है, ये किसी को पता नहीं चलता। अब जो भी अमाउंट हमने binance में ऐड की है उसे हमें metamask wallet में लेना है। सिंपली जैसे हम phonepe या किसी वॉलेट एप्लीकेशन से एक अकाउंट में से दूसरे अकाउंट में पैसे लेते हैं, सेम वैसा ही प्रोसेस है। सिर्फ हमें यहाँ binance wallet में से एक डिसेंट्रलाइज metamask wallet में पैसे ट्रांसफर करने हैं। लेकिन जब भी हम ये phonepe या पेटीएम एप्लीकेशन से पेमेंट करते हैं तो इन एप्लीकेशंस को पता होता है कि हम किस चीज़ के लिए पेमेंट कर रहे हैं या क्या परचेस कर रहे हैं। दे ऑलवेज ट्रैकिंग अस, और इसीलिए metamask का इन्वेंशन हुआ। शायद आने वाले फ्यूचर में हम किसी चीज़ को परचेस करने में इन्हीं सारे एप्लीकेशंस का इस्तेमाल करेंगे, डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशंस का इस्तेमाल करें, फिर चाहे वो शॉपिंग के लिए हो या फिर क्रिप्टोज खरीदने के लिए या एनएफटीज को खरीदने के लिए। सो, यहाँ पर हमारा एक कॉन्टैक्ट एड्रेस है, इस पे हमें क्रिप्टोज को भेजना है थ्रू binance, जहाँ हमने ऑलरेडी टेन के ऐड किए हैं। सो, इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ। गाइज ये बहुत इंटरेस्टिंग थिंग है, न्यू थिंग है, आपको ज़रूर मज़ा आने वाला है इसे यूज़ करते हुए। सिंपली मैं binance में जाऊंगा जहाँ मेरा वॉलेट है और उसमें टेन के अभी हमने ऐड किए हैं।
यहाँ वॉलेट में विड्रॉल का ऑप्शन है, यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। कौन से क्रिप्टोज को विड्रॉ करना है ये हमारे ऊपर है। हमने यूएसडीटी को ऐड किया है तो मैं यूएसडीटी को सिलेक्ट करता हूँ। एड्रेस कॉपी किया है उसे मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट नेटवर्क यानी ब्लॉकचेन। सो किस मेन नेट यानी ब्लॉकचेन पे हमें क्रिप्टोज को भेजना है, कौन सी ब्लॉकचेन हमें या ट्रांसफर करने के लिए यूज करनी है, इसका ऑप्शन ये है। हर एक ब्लॉकचेन को अलग-अलग फीस होती है जो यहाँ मेंशन की गई है। अब बात ये है कि हम कौन सी भी ब्लॉकचेन से पैसे भेज सकते हैं, लेकिन एनएफटीज को खरीदने के लिए इथेरम ज़्यादातर इस्तेमाल होती है, लेकिन इथेरम की गैस फीस भी ज़्यादा होती है। लेकिन अगली वीडियो में हम एनएफटी को बाय करने वाले हैं तो हम ई आर सी ट्वेंटी को as a payment method select करते हैं। अमाउंट मैं यहाँ मैक्स कर देता हूँ, यानी टेन के टोटल टेन के मैं यहाँ विड्रॉ करने वाला हूँ। कंफर्म एंड देन आपको मोबाइल और ईमेल के लिए ओटीपी वेरीफाई करना है एंड डन। कुछ दो तीन मिनट बाद ही आपका विड्रॉल सक्सेसफुल हो जाएगा, जिसका हैश भी जनरेट हो जाएगा और आप उसे ब्लॉकचेन पे भी ट्रैक कर सकते हो। अब ये जो पैसे हमने ट्रांसफर किए ये metamask में तो दिख नहीं रहे और पेमेंट तो सक्सेसफुल आ रहा है, बिकॉज ये ऐसा ही है। आपको अगर दिखाना है कि मैंने पैसे ऐड किए हैं तो आपको वो कॉइन ऐड करना होगा, और आप अगर चाहते हो कि किसी को पता नहीं चले कि मेरे वॉलेट में कितने पैसे हैं, तो आप इसे ऐसे भी रख सकते हो। तो सिर्फ होम स्क्रीन देख के कोई पता नहीं कर पाएगा कि आपके पास कौन सा कॉइन है या कौन सा नहीं है। इंटरेस्टिंग ना? यहाँ से यूएसडीटी को मैं अगर ऐड करता हूँ तो आपको बैलेंस दिख जाएगा। रिमेंबर, एनएफटीज को खरीदने के लिए आपको इथेरम चाहिए, यूएसडी नहीं। तो ट्रांसफर करते वक्त इथेरम को ही ट्रांसफर करो तो सही रहेगा, नहीं तो फिर आपको यूएसडीटी में से इथेरम पे कन्वर्ट करना पड़ेगा, जो कि यहाँ से भी हो सकता है, लेकिन फिर वही बात gas fees and all. Gas fees actually Solana में कम होती है, लेकिन सोलाना ब्लॉकचेन को यूज करने के लिए आपको phantom wallet की जरूरत होगी। ऐसा नहीं कि आप उसे metamask में सोलाना को ऐड नहीं कर सकते, आप ऐड कर सकते हो, लेकिन वो इथेरम ब्लॉकचेन पे या फिर binance ब्लॉकचेन पे ऐड करनी होगी। अगर आपको सिर्फ क्रिप्टोज को होल्ड करना है तो इथेरम से अच्छा आप दूसरी ब्लॉकचेन का इस्तेमाल भी कर सकते हो, जैसे binance या फिर पॉलीगॉन मैटिक, जिसमें गैस फीस बहुत कम होती है। सो metamask आपका यहाँ रेडी है, जहां से आप क्रिप्टोज, एनएफटीज किसी को भी बाय सेल कर सकते हो, यानी क्रिप्टो रिलेटेड सभी ट्रांजैक्शन आप metamask से कर सकते हो। अब हम एंटर हो चुके हैं web 3.0 में, न्यू इंटरनेट में। सो metamask आपका रेडी है, जिससे आप क्रिप्टोज बाय सेल कर सकते हो, एनएफटीज को भी बाय सेल कर सकते हो, यानी क्रिप्टो रिलेटेड सभी ट्रांजैक्शन आप metamask से कर सकते हो।
We will see how to buy NFTs and all in next video. तो सब्सक्राइब कर लो मेरे यूट्यूब चैनल को, आपके प्रॉब्लम्स को कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। And see you soon. Thank you guys.